मूवी में हमें 2154 का टाइम दिखाया जाता है, जब हमारी अर्थ पर पूरी तरह से नेचुरल रिसोर्सेज खत्म हो चुके होते हैं। रिसोर्सेज डेवलपमेंट एडमिनिस्ट्रेशन नाम की एक कंपनी हमारी सबसे नियरेस्ट गैलेक्सी अल्फा सेंचुरी के एक चंद्रमा Pandora पर काम कर रही होती है। वह कंपनी Pandora पर एक बहुत ही कीमती मेटल विनोबेनियम की माइनिंग कर रही होती है। Pandora का एटमॉस्फेयर इंसानों के लिए जहरीला होता है, इसलिए वहां पर हर समय लोगों को मास्क पहन के रखना पड़ता है। Pandora पे रहने वाले लोकल लोगों को नावी कहते हैं। ये लोग 10 फुट लंबे ब्लू स्किन वाले होते हैं। ये लोग भी बहुत इंटेलिजेंट होते हैं हम इंसानों की तरह, और इन लोगों के पूंछ भी होती है। और ये नावी लोग अपनी नेचर के साथ एक इंटरकनेक्टेड सिस्टम बनाते हैं। ये अपनी पूंछ को किसी भी पेड़ पौधे या किसी भी जीव के कनेक्ट करके बातें कर सकते हैं। इनके सारे पेड़ पौधे एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं और लगातार एक दूसरे से बात करते रहते हैं। Pandora को और एक्सप्लोर करने के लिए यह कंपनी Pandora पर एक अवतार नाम का प्रोग्राम शुरू करती है, जिसमें जेनेटिक इंजीनियरिंग की मदद से ह्यूमन हाइब्रिड बनाए जाते हैं और इन्हीं ह्यूमन हाइब्रिड को अवतार कहा जाता है। और ये देखने में यहाँ के लोकल नावी जैसे होते हैं, क्योंकि ये लोग नावी लोगों से जुड़ सके, उनसे बात करके Pandora के बारे में जान सके। और दूसरी तरफ अर्थ पर एक पैरालाइज सोल्जर जैक सुली होता है और उसे Pandora पर अवतार प्रोग्राम के लिए चुन लिया जाता है, क्योंकि उसका एक जुड़वा भाई होता है जो अवतार प्रोग्राम में ऑपरेटर होता है, लेकिन किसी चोर ने उसे गोली मार दी होती है जिसकी वजह से उसकी मौत हो जाती है। और दोनों भाई जुड़वा होने की वजह से उन दोनों के जेनेटिक डीएनए का मेकअप बिल्कुल सेम होता है, इसीलिए जैक सुली को अवतार प्रोग्राम के लिए चुन लिया जाता है और उसे Pandora ले जाया जाता है। अवतार प्रोग्राम की हेड डॉक्टर ग्रेस सुली को इस प्रोग्राम के लिए फिट नहीं मानती है, लेकिन फिर भी वो उसे एक बॉडीगार्ड के रूप में इस प्रोग्राम के लिए एक्सेप्ट कर लेती है। डॉक्टर ग्रेस और डॉक्टर नॉर्म अवतार प्रोग्राम में जो अवतार बनते हैं उनका एनालिसिस करते हैं और उनके जरिए Pandora के बारे में स्टडी करते हैं। डॉक्टर ग्रेस और डॉक्टर नॉर्म अवतार प्रोग्राम के अवतारों पर एनालिसिस कर रहे होते हैं जंगल में, लेकिन तभी जैक के अवतार पर Pandora का एक जंगली जानवर हमला करता है, जिसकी वजह से जैक जंगल में भाग जाता है। लेकिन जंगल में उसे एक फीमेल नावी नेहत्री द्वारा बचा लिया जाता है। नेहत्री को अपनी कुल देवी का एक शुभ संकेत मिलता है, जिसकी वजह से वो जैक को अपने साथ अपने लोगों में लेके जाती है। नावी लोगों के कबीले की एक स्पिरिचुअल लीडर होती है और वो नेत्री की माँ होती है और वो अपनी बेटी नेत्री को यह आदेश देती है कि जैक को नावी लोगों की सोसाइटी में शामिल कर लिया जाए, क्योंकि इसके लिए हमारी कुल देवी ने एक शुभ संकेत दिया था। आरडीए कंपनी के head of security colonel Miles Jack से वादा करते हैं कि तुम मुझे नावी लोगों और उनके इकट्ठा होने की जगह the giant home tree के बारे में अगर इंफॉर्मेशन देते हो, क्योंकि वहां पर यूनोबेनियम की मात्रा बहुत ज्यादा है। अगर तुमने मुझे इनके बारे में इंफॉर्मेशन दे दी तो मैं कंपनी से कह के तुम्हारे दोनों पैरालाइज हो चुके पैरों को वापस ठीक करवा दूंगा। और डॉक्टर ग्रेस जैक के अवतार प्रोग्राम को जंगल में कहीं ट्रांसफर कर देती है ताकि जैक को अपने अवतार से लिंक बनाने में कोई दिक्कत ना हो। जैक नेतिरी के साथ रहने लगता है और धीरे धीरे वो सारे नावी लोगों से घुल मिल जाता है। जैक नावी लोगों के साथ शिकार करना और पहाड़ पे चढ़ना सीखता है और नावी लोगों में हर एक नए शिकारी को अच्छा शिकारी बनने के लिए एक परीक्षा देनी होती है। उसके लिए हर एक नावी को अपनी सवारी के लिए एक इकरान चुनना पड़ता है। इकरान एक बड़ा सा उड़ने वाला पक्षी होता है जिसके ऊपर बैठ के नावी लोग सवारी करते हैं और इसके लिए सबसे पहले इकरान को कंट्रोल करके उसके साथ लिंक बनाना पड़ता है और जैक इकरान से लिंक बना के उसके ऊपर सवारी करने में कामयाब हो जाता है। धीरे धीरे जैक और नेतिरी को एक दूसरे से प्यार हो जाता है और वे दोनों एक दूसरे को जीवन साथी के रूप में चुन लेते हैं। एक बार कंपनी का बुलडोजर नावी लोगों के पवित्र पेड़ों को नष्ट कर रहा होता है तो जैक बुलडोजर के ऊपर हमला करके उसे नष्ट करने की कोशिश करता है और ये बात कर्नल माइल्स को अच्छी नहीं लगती और वो जैक का अपने अवतार के साथ लिंक तोड़ के उसे अवतार प्रोग्राम से बाहर निकाल देते हैं। और तभी RDA company का मालिक पार्कर कर्नल माइल्स को होम ट्री पर हमला करने का आदेश देता है, लेकिन डॉक्टर ग्रेस और जैक उसे समझाते हैं कि ऐसा करने पर नावी लोगों के नर्वस सिस्टम को नुकसान हो सकता है क्योंकि वे लोग जायंट ट्री के साथ आपस में इंटरकनेक्टेड है। और पार्कर उनके समझाने से नावी लोगों को समझाने के लिए जैक और ग्रेस को 1 घंटे का समय देता है। डॉक्टर ग्रेस और जैक नावी लोगों को समझाने जाते हैं, तुम्हें ये होम ट्री छोड़ के जाना होगा क्योंकि वो लोग इसके ऊपर हमला करने वाले हैं। और जैक ये एक्सेप्ट करता है नावी लोगों के सामने कि वह एक जासूस था और वह नावी लोगों के बारे में इंफॉर्मेशन कंपनी को दे रहा होता है, लेकिन बाद में उसका मन बदल जाता है कि ये गलत है, लेकिन नावी लोग नहीं मानते और वो जैक और ग्रेस को बंदी बना लेते हैं और नावी अपने होम ट्री को छोड़ के जाने से मना कर देते हैं। और तभी कर्नल माइल्स अपने आदमियों के साथ होम ट्री के ऊपर हमला कर देता है जिसकी वजह से होम ट्री नीचे गिर जाता है। और इस हमले में कबीले के मुखिया जो नेत्री के पिता होते हैं उनके समेत कई सारे नावी लोग मारे जाते हैं। और नेत्री के पिता के बाद कबीले का नया सरदार मोट जैक और ग्रेस को आजाद कर देता है, लेकिन कर्नल माइल्स जैक और ग्रेस का अपने अवतारों के साथ लिंक को तोड़ देता है और उनको कैद कर लेता है। कर्नल माइल्स की एक फीमेल पायलट टूडी जैक और ग्रेस को भगा के ले जाती है क्योंकि वह कर्नल माइल्स के बुरे कामों में साथ नहीं देना चाहती है, लेकिन भागने के दौरान डॉक्टर ग्रेस को गोली लग जाती है और वो घायल हो जाती है। जैक नावी लोगों का भरोसा जीतने के लिए टोरुक के साथ अपने मन का लिंक बनाता है। टोरुक आसमान में उड़ने वाला एक बहुत ही पावरफुल पक्षी होता है। कहते हैं कि आज तक किसी ने उसकी सवारी नहीं की होती है और नावी लोगों में ये मान्यता होती है कि जो भी टोरुक की सवारी करेगा वो ही नावी लोगों का रियल लीडर होगा और वो ही नावी लोगों के भविष्य का फैसला लेगा। और जैसे ही जैक टोरुक पे बैठ के नावी लोगों के पास जाता है तो नावी लोग सारे उसको एक्सेप्ट कर लेते हैं और उसकी रेस्पेक्ट करने लगते हैं और उसे अपना लीडर मान लेते हैं। और नावी लोगों के आत्माओं के पवित्र पेड़ पर जैक मोड से ग्रेस को ठीक करने की हेल्प मांगता है, लेकिन तब तक देर हो चुकी होती है और डॉक्टर ग्रेस नहीं बच पाती है। और पायलट टूडी जैक के अवतार प्रोग्राम को जंगल में एक सीक्रेट जगह पर ट्रांसफर कर देती है ताकि कोई उसका पता लगा के लिंक तोड़ ना पाए। कबीले के नए सरदार सूते से कि हमें Pandora के सारे कबीलों को एकजुट करना होगा ताकि हम सब लोग एक साथ मिलकर लड़ें और एक साथ मिलकर ही हम इन लोगों को हरा सकते हैं। और जैक आत्माओं के पेड़ से अपना नर्वस सिस्टम कनेक्ट करके नावी देवता आईवा से प्रार्थना करता है कि इस हमले में हमारा साथ दो। और इस लड़ाई में सरदार सुत्ते और पायलट टूडी मारी जाती है। और इस जंग में नावी लोगों को बचाने के लिए और उनका साथ देने के लिए Pandora के सारे जंगली जानवर मिलकर एक साथ कंपनी की फौज के ऊपर हमला कर देते हैं। और नेतिरी कहती है कि देवी आईवा ने हमारी प्रार्थना सुन ली और वो हमारी मदद करने के लिए आ गई। और कर्नल माइल्स एक रोबोटिक सूट पहन के अपने एक्सीडेंट हुए यान से निकल के बच जाता है। और कर्नल माइल्स जैक के अवतार प्रोग्राम को ढूंढ लेता है और जैक का अपने अवतार के साथ लिंक तोड़ देता है। और जैक बिना ऑक्सीजन मास्क के Pandora के जहरीले एटमॉस्फेयर में सांस नहीं ले पा रहा होता है। और जैसे ही कर्नल माइल्स जैक के अवतार को मारने वाले होते हैं तभी नेतिरी उसके ऊपर हमला करके कर्नल माइल्स को मार डालती है। और नेतिरी जैक को ऑक्सीजन मास्क पहना के उसे मरने से बचा लेती है। जैक, डॉक्टर नोम और कुछ अच्छे लोगों को छोड़ के बाकी सारे लोगों को Pandora से निकाल दिया जाता है। आत्माओं के पेड़ की हेल्प से जैक परमानेंटली अपने अवतार प्रोग्राम में ट्रांसफर हो जाता है। अब उसे अपने अवतार प्रोग्राम के लिए किसी भी लिंक की जरूरत नहीं है। और इसी के साथ हमारी मूवी की कहानी खत्म हो जाती है।